नमस्कार दोस्तों, स्वागत करती हूँ आप सभी का EXAMACHIEVEMENT में। मैं करुणा इस वीडियो में class12th के स्टूडेंट्स के लिए लेकर आई हूँ उनके फिजिकल सब्जेक्ट का सेकेंड टर्म का syllabus. तो दोस्तों ये थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों का syllabus है। तो पहले बात कर लेते हैं हम थ्योरी की। तो थ्योरी में आपकी आने वाली है यूनिट तीन योगा एंड लाइफ स्टाइल्स। इसके अंदर आपके आसन, इसका प्रोसीजर, बेनिफिट्स और ये सारी चीज़ें आपको देखनी होंगी, जो कि आप वीडियो में देख भी रहे होंगे कौन कौन से आसन आपके आने वाले हैं, उस चीज़ को आप देखते रहें। और इस यूनिट से सिर्फ आपको यही चीज़ें पढ़नी है जो syllabus में है। इसके अलावा आपकी जो फोर यूनिट आएगी वो होगी आपकी physical education and sports for C W S N children with special needs. तो इसका भी कॉन्सेप्ट आ जाएगा आपका, टाइप्स आ जाएंगे, ठीक है, डिसेबिलिटीज़ आ जाएंगी। तो ये आएगा आपका यूनिट सिक्स में। यूनिट सेवन रहेगी आपकी psychology and injuries in sports. तो इसके अंदर आ जाएंगे आपके psychological factors, effects of exercise, ठीक है, और इंजरीज के बारे में आपको इस चैप्टर में पूछा जाएगा, फर्स्ट एड के बारे में। तो दोस्तों इसी तरह से चैप्टर यूनिट नाइन में आपका आ जाएगा साइकोलॉजी एंड स्पोर्ट्स। इसके अंदर आपकी personality, definition, types, motivation, motivations, meanings, concepts, ये सारी चीज़ें आपसे यूनिट नाइन में पूछी जाएंगी। इसके बाद यूनिट टेन में आएगा आपका ट्रेनिंग इन स्पोर्ट्स। तो इसके अंदर जो भी आपकी स्पीड, फ्लेक्सिबिलिटी, स्ट्रेंथ वगैरह ये सारी चीज़ें आपकी आएगी यूनिट टेन में। तो इस तरह से आपके पांच यूनिट आपकी सेकेंड टर्म थ्योरी में आ रही हैं, जो कि आपकी थर्टी फाइव मार्क्स की हो जाएंगी। इसी तरह से जैसे आपका फर्स्ट टर्म में पंद्रह नंबर का प्रैक्टिकल था, इसी तरह से पंद्रह नंबर का प्रैक्टिकल होगा आपका सेकेंड टर्म में, जिसके अंदर आपका पाँच नंबर का वाइवा रहेगा, पाँच नंबर का आपका डेमोन्स्ट्रेशन ऑफ फिटनेस रहेगा और पाँच नंबर की आपकी प्रोजेक्ट फाइल रहेगी। तो बिल्कुल फर्स्ट टर्म की तरह थर्टी फाइव मार्क्स आपके थ्योरी के रहेंगे और फिफ्टीन मार्क्स आपका प्रैक्टिकल रहेगा। थर्टी फाइव मार्क्स जो थ्योरी रहेगी उसमें से कुछ क्वेश्चन एमसीक्यू बेस आएंगे और कुछ क्वेश्चन आपके डिस्क्रिप्टिव आएंगे, जिस तरह से अब से पहले बोर्ड का एग्जाम आते रहा है, बस उसका जो मार्क्स है वो थोड़ा सा कम हो जाने वाला है। तो दोस्तों आशा करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और इस तरह की और वीडियो देखने के लिए बने रहें मेरे साथ। धन्यवाद दोस्तों।